ताड़ना का अर्थ वहां प्रेरणा से है। इन सबको प्रेरित किया जाता है सेवा भाव के लिए, ब्राह्मण को प्रेरित किया जाता है शिक्षा देने के लिए, क्षत्रिय को प्रेरित किया जाता है। नहीं, कुछ लाइनों पर जो ऑब्जेक्शन करते हैं उन लाइनों को ठीक से समझने की बात है। अगर वो ये कहते हैं कि शूद्र द्विजन उपदेश ज्ञाना मेल जनेऊ लेह कुदाना, उसका जो वास्तविक कॉन्सेप्ट है उसको समझना चाहिए। शूद्र हमारे यहाँ जो है वो चार जो अंग शरीर के बताए गए हैं उसमें पदभ्याम शूद्रो अजायत, पैर जिसको के छाह को छू जाने से अशुद्ध माना जाता था किन्हीं लोगों के द्वारा, जासु छाह छुई ले यही सींचा, लोक वेद सब ही विधि नीचा। कुछ लोगों ने उनको ने गांधी जी ने ऐसे जो चतुर्थ वर्ण के लोग हैं उनके लिए हर
तो संगत से गुण होत हैं और संगत से गुण जात। जब ये भारतीय जनता पार्टी में थे तो जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम करते हार जाते, थकते नहीं थे। लेकिन अब जब ये सपा में गए ना तो कहीं ना कहीं इनकी जो है वो साथ में रहने की वजह से इनकी बुद्धि खराब हो चुकी।
प्रयास कर रहे हैं। और रावण के खेमे में खड़े होने वाला व्यक्ति, हर व्यक्ति इसी तरह की बात करता है। रावण भी जब राजगद्दी पर बैठा था तो उसने भी सबसे पहले वेद, शास्त्र, पुराण इन सबों के ऊपर बैन लगाने की बात की थी।
अयोध्या राम की नगरी है और राम के जीवन पर लिखी Ramcharitmanas पर सवाल खड़े की जा रहे हैं। पहले बिहार के शिक्षा मंत्री, अब स्वामी प्रसाद मौर्य। या अयोध्या की एक तस्वीर ये भी है। अयोध्या में इस समय पर्यटक बहुत तेजी से आ रहे हैं और देखेंगे अलग-अलग लोग गिटार के साथ भी आ रहे हैं। तो पहले हम इनकी गिटार की धुन भी सुन लीजिए। और ये साधु संतों की नगरी है, तो सवाल साधु संतों से सबसे पहले। महाराज जी, स्वामी प्रसाद मौर्य ने कहा है कि Ramcharitmanas बकवास है और इसको बैन कर देना चाहिए सरकार को, क्या कहेंगे?
Ramcharitmanas, सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगा कि अयोध्या जी Ramcharitmanas की जन्मभूमि है और प्रभु श्री रामचंद्र जी की भी जन्मभूमि है। तो मानवीय दृष्टिकोण को प्रस्तुत करने वाला ग्रंथ Ramcharitmanas है और संपूर्ण मानव जीवन में जो कुछ भी नियम धर्म का पालन करना चाहिए, मानवता का उदात्त संदेश श्री Ramcharitmanas से ही जाता है। स्वामी प्रसाद मौर्य जैसे मानवता की जाति से बाहर हो चुके हैं, थोड़े दिन मलाई काटने के लिए आ गए और उसके बाद उसके पहले भी उन्होंने देवी देवताओं पर अभद्र टिप्पणियां की थी। आज Ramcharitmanas को बैन करने का जो प्रस्ताव कर रहे हैं वो सीधे-सीधे कहीं न कहीं मानवीय कल्याण का जो रास्ता है उस मानवीय कल्याण के रास्ते को बैन करने का प्रयास कर रहे हैं। और रावण के खेमे में खड़े होने वाला व्यक्ति, हर व्यक्ति इसी तरह की बात करता है। रावण भी जब राजगद्दी पर बैठा था तो उसने भी सबसे पहले वेद, शास्त्र, पुराण इन सबों के ऊपर बैन लगाने की बात की थी। तो हम इनसे कम तुलना स्वामी प्रसाद मौर्य की नहीं करते हैं। रह गया रावण जैसा पराक्रम न रहते हुए भी एक चींटी जैसी आवाज इनकी है। और ऐसे लोगों के लिए मैं केंद्र सरकार से, मोदी जी से और सभी लोगों से, सब धर्माचार्यों से भी आग्रह करूंगा कि सब लोग एकजुट होकर के, मिल करके और इस प्रकार के व्यक्तियों के बोलने पर बैन लगाना चाहिए और इस निंदा कानून जो है उस इस निंदा कानून को लागू करना चाहिए, जिसके तहत सीधे-सीधे फांसी का दंड होना चाहिए। जो कोई भी हमारे वेद शास्त्रों के विपरीत बोले, यह सनातन धर्म का मूल है। यह हमारी मांग।
ये ये तो बता रहे हैं महाराज जी आपके बगल की रावण का आचरण कर रहे हैं स्वामी प्रसाद मौर्य या ऐसे लोग जो Ramcharitmanas पे सवाल उठा रहे हैं।
हाँ बिल्कुल, देखिए ये अब रा, रावण का बहुत दिन तक पुतला दहन हुआ। अब कुछ ऐसे रावण रूपी जो मनुष्यों में घुले मिले हैं, ये भी राक्षस ही हैं जो राम जी के ऊपर प्रश्न चिन्ह खड़ा करते हैं, Ramcharitmanas पे प्रश्न चिन्ह खड़ा करते हैं। ये मानवता को धूमिल करने का प्रयास कर रहे हैं। राम एक उदारवादी मानवता के छवि के लोग थे और जिस प्रकार से केशव प्रसाद मौर्य बोल रहे हैं ना, संगत से स्वामी प्रसाद मौर्य, सॉरी गलती हो गई, स्वामी प्रसाद मौर्य ये जिस प्रकार से बोल रहे हैं ना, तो संगत से गुण होत हैं और संगत से गुण जात।
स्वामी स्वामी प्रसाद मौर्य,
जब ये भारतीय जनता पार्टी में थे तो जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम करते हार जाते, थकते नहीं थे। लेकिन अब जब ये सपा में गए ना, तो कहीं ना कहीं इनकी जो है वो साथ में रहने की वजह से इनकी बुद्धि खराब हो चुकी है और आज जरूरत है कि किसी अच्छे डॉक्टर से यह दिखाएं। और ये भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत आने वाली जो धाराएं हैं दो सौ पंचानबे ए, किसी भी व्यक्ति की धार्मिक भावनाओं को आहत करना, उसके अंतर्गत ये मुजरिम हैं। इनको तत्काल प्रभाव से मैं योगी आदित्यनाथ जी महाराज जी से मांग करता हूं कि उनको उठा के जेल में डालें और ऐसे लोग जो मानवतावादी के विरुद्ध हैं, इनके ऊपर राष्ट्रद्रोह का भी मुकदमा पंजीकृत होना चाहिए। और जिस प्रकार से लगातार एक धर्म को टारगेट किया जा रहा है, आज ये स्पष्ट हो गया है कि भारत धर्मनिरपेक्ष नहीं रहा, सहिष्णुता अब नहीं रही भारत में। तथा राष्ट्रपति महोदया जी से मांग करता हूं कि तत्काल प्रभाव से भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित किया जाना चाहिए।
आप भी युवा संत हैं, क्या सोचते हैं आप? तो युवा पीढ़ी को भी तमाम आपसे जुड़े होंगे,
देखिए, जिस प्रकार से उन्होंने Ramcharitmanas के ऊपर जो है षड्यंत्र करने का प्रयास कर रहे हैं, वह नितांत असत्य है। उसके ऊपर सरकार से ही मांग है कि उसके ऊपर जो है तत्काल प्रभाव से मुकदमा पंजीकृत हो, उसके बोलने पर बैन लगे। जिस प्रकार से हमारे सभी सवा सौ करोड़ सनातनियों के ऊपर जिस प्रकार से टारगेट किया जा रहा है, हम लोग एकत्रित होकर, एकजुट होकर के इसके लिए भयावह आंदोलन करना पड़ेगा। जिस आंदोलन के तहत उसको मुकदमा पंजीकृत कराना पड़ेगा, उस मुकदमे में उसको जेल जाना पड़ेगा। यही मेरे सरकार से मांग है कि हमारे सनातन के ऊपर, हमारे आदर्श के ऊपर जो मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान है, जो जन जन में है और कण कण में है, ऐसे मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान के चरित्र पर जो टिप्पणी कर रहा है, उसके लिए सरकार से मांग है कि उसके ऊपर मुकदमा पंजीकृत हो, उसको तत्काल जेल पर भेजा जाए।
वजह क्या है कि बार बार जैसे बिहार के शिक्षा मंत्री, फिर स्वामी प्रसाद मौर्य, इसके पीछे वजह क्या देखते हैं?
देखिए, इनको अंतरराष्ट्रीय टेररिज्म के द्वारा अंतरराष्ट्रीय फंडिंग किया जा रहा है। ये कुछ चंद ऐसे जुगनू हैं जो सूर्य के प्रकाश को धूमिल करने का साहस कर रहे हैं। भगवान श्री राम इस राष्ट्र के राष्ट्र पुरुष हैं और उस राष्ट्र पुरुष के ऊपर अगर कोई उंगली उठाता है तो मैं सरकार से आग्रह करता हूं तत्काल प्रभाव से ऐसे दोषियों के ऊपर राष्ट्रद्रोह का मुकदमा पंजीकृत होना चाहिए। भगवान श्री राम संपूर्ण भारत अपितु संपूर्ण विश्व को मर्यादा का पाठ और मानवता का पाठ पढ़ाते हैं, जीवन जीने की विधा बताते हैं। तो ये कहीं ना कहीं अंतरराष्ट्रीय साजिश के तहत कार्य कर रहे हैं। अभी जिस प्रकार से धीरेन्द्र शास्त्री के ऊपर लगातार एक तंत्र के ऊपर टारगेट किया जा रहा है, उसके बाद चंद्रशेखर जो शिक्षा मंत्री बिहार, उसके पहले उसने किया, उसके बाद फिर केशव प्रसाद, केशव स्वामी प्रसाद मौर्य, ऐसे लगातार ये जो लोग कर रहे हैं ना, ये एक नेशनल एजेंडे के तहत भारतीय संस्कृति को धूमिल करने का प्रयास कर रहे हैं। ये जानते हैं जब हमारी संस्कृति को ये धूमिल करेंगे तो हमको संघ शक्ति युगे जो सूत्र, ऐसे सूत्र हमको मिले हैं हमारी एकता से, वो नष्ट हो जाएंगे। और जब वो नष्ट हो जाएंगे तो कहीं ना कहीं ये हम, हमें जो है गुलामी के उसमें दलदल में ढकेल देंगे। यही इनकी चाल है और यही ये करते आए हैं। आज बताइए ना, शिक्षा पे बात करता है ये, ये विपक्ष का काम है कि शिक्षा पे बात करे। आप किसी को देख रहे हैं ना शिक्षा पे बात हो रही है, ना किसी नीति पे बात हो रही है, ना किसी विकास पे बात हो रहा है। एक धर्म को सिर्फ टारगेट किया जा रहा है, सनातन धर्म को। इनका सिर्फ और सिर्फ एक उद्देश्य है कि ये सनातन संस्कृति को नष्ट कर दें, यहाँ की सभ्यता को नष्ट कर दें। अगर ऐसे लोग खुले में घूमेंगे महाराज तो सभ्यता और संस्कृति दोनों डूब जाएगी भारत की। और मैं दावे के साथ कहता हूं, जिस देश और राष्ट्र की संस्कृति डूब गई हो ना, वहां का कोई भी संविधान उस देश की सुरक्षा नहीं कर सकती है और ना वो देश कभी विकसित हो सकता है। लगातार और निरंतर विकासशील बना रहेगा। आज भारत की ऐसी स्थिति आन पड़ी है, ऐसे लोगों को तत्काल प्रभाव से जेल भेजा जाना।
महाराज जी, राजनीतिक एजेंडा बता रहे हैं आप क्या?
नहीं नहीं, जब ते राम प्रताप दिनेशा, उसी रामायण में लिखा हुआ है कि जब से भगवान श्री रामचंद्र रूपी सूर्य का उदय हुआ ना, तो बहुतन सुख बहुतन मन शोका, तो बहुत लोगों के मन में सुख भी हुआ, बहुत लोगों के मन में शोक भी हुआ। तो ये हमारा श्री राम जन्मभूमि मंदिर का जो निर्माण है, यह सनातन धर्म की ध्वजा को संपूर्ण विश्व में फहरा चुकी है, फहरा रही नहीं है। तो ये बातें उन लोगों को कैसे सहन होगी? ये रामायण में ही लिखा है कि इन लोगों का काम था जय जय देश then दुज पावहि, नगर गांव पुर आग लगावहि। तो जहां जहां पर ये लोग वेद को देखते थे, पुराण को देखते थे, शास्त्र को देखते थे, उनको जानने मानने वाले लोगों को देखते थे, वहां वहां आग लगाते थे। तो आज भी ये वचन के माध्यम से आग लगाने का ही काम कर रहे हैं। तो इस तरह
Ramcharitmanas की कुछ लाइनों पे आप ऑब्जेक्शन करते हैं लोग, वो क्या है?
नहीं, कुछ लाइनों पर जो ऑब्जेक्शन करते हैं उन लाइनों को ठीक से समझने की बात है। अगर वो ये कहते हैं कि शूद्र द्विजन उपदेश ज्ञाना मेल जनेऊ लेह कुदाना, उसका जो वास्तविक कॉन्सेप्ट है उसको समझना चाहिए।
शूद्र हमारे यहाँ जो है वो चार जो अंग शरीर के बताए गए हैं उसमें पदभ्याम शूद्रो अजायत, पैर को शूद्र कहा गया। और सबसे अधिक प्रणाम किसी चीज को किया जाता है तो मस्तक को नहीं, पैर को किया जाता है। दूसरी बात कि शूद्र को सेवा का अधिकार यानी कि सर्विस विभाग दिया गया है। सर्विस विभाग में अगर वह मुझे छुएगा नहीं, ये आडंबर फैला रहे हैं राजनीतिक लोग, अगर छुएगा नहीं तो हमारी सेवा कैसे करेगा?
कहते हैं ताड़न के अधिकारी।
आ, ताड़न के अधिकारी, ताड़ना का सही अर्थ वही तो मैं कह रहा हूं कि सही अर्थ उसको समझे। ताड़ना का अर्थ वहां प्रेरणा से है। इन सबको प्रेरित किया जाता है सेवा भाव के लिए, ब्राह्मण को प्रेरित किया जाता है शिक्षा देने के लिए, क्षत्रिय को प्रेरित किया जाता है रक्षा करने के लिए, वैश्य को प्रेरित किया जाता है व्यापार और उदर पूर्ति के माध्यम।
यही तो ऑब्जेक्शन है कि उत्पीड़न हो रहा है उनका, उनको नीचे स्तर पर रखते हैं।
उत्पीड़न कहाँ पर हो रहा है? उत्पीड़न यही लोग कर रहे हैं, करवा रहे हैं, उनके अंदर हीन भावना को भर रहे हैं। हमने या हमारे पूर्वजों ने, गांधी जी ने ऐसे जो चतुर्थ वर्ण के लोग हैं उनके लिए हरिजन शब्द का प्रयोग किया। हरिजन जान प्रीत यति गाढ़ी, उसको एक षड्यंत्र के तहत बैन कर दिया गया। हमको लग रहा है मैं भी बोल रहा हूं तो कहीं हमारे ऊपर एफआईआर ना हो जाए हरिजन शब्द बोलने पर। तो हरिजन का अर्थ होता है जो भगवान के जन हैं, और उसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र सभी लोग सम्मिलित थे। और ये पद जो हम लोगों ने दिया था आदर के लिए दिया था, उन्होंने इसको बदल करके बैन करके बाई जियो या कानून बना दिया कि इनको दलित कहिए। उनको दलित होने का एहसास कराते रहना और उनका शोषण करते रहना उन संपूर्ण मानवता का शोषण है। और ऐसे शोषण करने वाले लोगों को शोषित वर्ग को भी सोचना चाहिए। ऐसा कोई शोषित वर्ग हमारे यहाँ नहीं है। हम कह रहे हैं कि जिसको के छाह को छू जाने से अशुद्ध माना जाता था किन्हीं लोगों के द्वारा, जासु छाह छुई ले यही सींचा, लोक वेद सब ही विधि नीचा। कुछ लोगों ने उनको नीच बताया, लेकिन प्रभु श्री रामचंद्र जी ने उनको राम सखा ऋषि बरबस भेंटा, राम जी ने भी हृदय से लगाया और वशिष्ठ जी ने भी हृदय से लगाया। तो ये समता मूलक जो बातें हैं, जो निन्यानवे परसेंट हैं, यह क्यों नहीं दिखाई पड़ता है? और जिन पंक्तियों की ये लोग बात करते हैं वहां भी विषमता नहीं है, अपने अपने कर्मों और कार्यों का विभाग बताया गया है। अगर उस प्रकार के सेवा के कार्य को जब ब्राह्मण करते हैं तो ब्राह्मण को भी शूद्र कहा गया। शूद्र शब्द का अर्थ ही है सुष्ठु सेवायाम द्रावयते अनेनेति शूद्रः, जो सेवा के द्वारा किसी के हृदय को भी द्रवित कर दे उनको शूद्र कहते हैं, न कि शूद्र माने अस्पृश्य है, त्याज्य है, अछूत है। शूद्र अछूत होगा तो सेवा करेगा कैसे? ये भ्रम डाल रहे हैं।
हमारे साथ नाथ संप्रदाय के लोग हैं, वो नाथ संप्रदाय जिसके खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं।
योगी आदित्यनाथ अयोध्या को लेके बहुत बोलते हैं, अयोध्या के विकास को कहते हैं हमारा सबसे बड़ा एजेंडा है, और जिस अयोध्या और श्री राम के ऊपर तुलसीदास ने Ramcharitmanas लिखी, उसी पे सवाल खड़े किए जा रहे हैं। क्या लगता है?
हमें तो ऐसी बात है, वो विरोध करने वाला तो करता ही है। यह तो सही उनका क्यों आपका काम सेकने के लिए, जैसे मतलब आदित्यनाथ जी ने अच्छा काम किया, सबका ये सबको साथ में ले गया। उन्होंने यही तो कहना है चरित्र गिरा हुआ वो आपके इलाका छोड़ चले जाए, चरित्र है तो वो रहे, उन्होंने गलत बात क्या किया न भलाई किया है। वो तो साधु महात्मा परोपकार के लिए होते हैं और करते हैं। अब उनको आपको अच्छा नहीं लगा तो नहीं लगेगा।
Ramcharitmanas पे इस तरह के सवाल क्यों उठते रहे, उठ रहे हैं इस बीच?
है तो उठाना ही ना, क्यों नहीं उठाओगा? उनका पेट भरा नहीं, हमको छोड़ के उसमें जा पड़ गए। अब क्यों असली बात क्यों बुझा रहे हो? अब इंदिरा गांधी ने लटी काट दी सारी, हमारे तो धर्म का तो उसने नाश कर दिया। धर्म मानुष ही तो ही है, जो धरती पर जन्म लिया वो हिंदू ही है। हम तो उसको मानते हैं भाई धरती पर जैसा उनका चरित्र गिरावा होता है तो मानुष से ब्राह्मण है, मान लो ब्राह्मण का चरित्र गिरा होगा ब्राह्मण माने जाएगा। अच्छा चरित्र होगा तो अच्छा ही होगा। नरसिंह राव कांग्रेस पार्टी गई तो हाँ, तो मदद की उन्हें अयोध्या जब ये झंडा टूटा, क्या वो हम ये कह देंगे वो तो कांग्रेस ही का था? ऐसे नहीं, जो धर्म से विरोध होगा, अनुशासन भंग करेगा, उनको तत्काल अंदर किया जाए, नहीं तो फिर आगे वो सत्यानाशी का बीज बढ़ जाएगा तो नुकसान होगा होगा। इसलिए हमारे धर्म से विरोध होने वाले से हम कट्टर विरोधी है।
देखिए, कह सभी लोग रहे हैं। एक खास बात कि जो भी इस तरह के करें उनको ईश निंदा कानून के तहत लाना चाहिए। ईश निंदा कानून पे बड़ी विरोध भी होता है, अक्सर लोग कहते हैं कि ये तो भाई बोलने की आज़ादी सबको होनी चाहिए अपने अपने चीज़ों पर।
नहीं नहीं, बोलने की आज़ादी कोई इस निंदा कानून, अगर राष्ट्रद्रोह कानून है कि राष्ट्र से कोई द्रोह करेगा, अगर हम किसी के ऊपर हमला करते हैं और हमला करना अगर अपराध है तो उसी प्रकार से इस निंदा कानून बोलने की आज़ादी को कहाँ बैन करता है? धर्म के बारे में तब तो कथा प्रवचन भी बंद हो जाएंगे। जो यहाँ भारतवर्ष की एक मुख्य संस्कृति है, परंपरा है, कथा को कहना, कथा को सुनना, वेदों का उपदेश करना, उसी श्रुति परंपरा से आज हम लोग अपने धर्मों का पालन कर रहे हैं। और जब तक ये धरती रहेगी, जब तक इंसान रहेगा, जब तक आसमान रहेगा, तब तक उसी श्रुति परंपरा से हम सब लोग ऐसे अपने स्व स्व धर्मों का, अपने अपने धर्मों का पालन करते रहेंगे। तो बोलने की आज़ादी केवल इस निंदा कानून से है या गाली देने के लिए या नफरत फैलाने के लिए कुछ भी बोलना, अगर इतनी ही परिधि है बोलने की आज़ादी की, तो ऐसे आज़ादी को जरूर बैन करना चाहिए। और मैं बार-बार कहूँगा कि इस निंदा कानून जो देश में उपलब्ध है अभी भी, धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने के लिए, उसके तहत इनके ऊपर कार्रवाई हो और इस निंदा कानून को अनिवार्य रूप से लागू करना ही चाहिए। ये हमारे संपूर्ण हिंदू समाज की मांग है, संपूर्ण सनातन धर्मावलंबियों की मांग है, साधु संतों की मांग है और अयोध्या संत समिति महामंत्री के नाते मैं व्यक्तिगत रूप से भी इस बात की मांग करता हूं कि इस निंदा कानून को जल्दी से जल्दी ला करके लागू किया जाए और ऐसे लोगों के ऊपर जो वर्तमान में उपलब्ध हैं धाराएं, जो वर्तमान में कानून नियम है, उसके तहत इनके ऊपर कठोरतम कार्रवाई की जाए।
ईश निंदा कानून की बात होती है, आप लोग भी लगातार ईश निंदा कानून की बात कर रहे हैं, कोई बोले तो उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया, ईश निंदा कानून लागू कर दिया, ये भी कुछ जायज है?
नहीं, बिल्कुल जायज़ है। भारतीय संस्कृति के संरक्षण में सिर्फ निंदा कानून नहीं बल्कि सख्त से सख्त कानून लाना चाहिए। और जिस, मैं बोल तो रहा हूँ कि जिस देश की संस्कृति नष्ट हो जाए ना, उस देश का सर्वनाश होना तय है। और उस देश की संस्कृति की सुरक्षा व उसकी व्यवस्था में भारतीय संस्कृति के जो भी संस्थापक हैं, आदरणीय प्रधानमंत्री जी, राष्ट्रपति महोदया, जो मौजूदा प्रधानमंत्री हैं, राष्ट्रपति हैं, मुख्यमंत्री हैं, उनको चाहिए कि तत्काल प्रभाव से कोई सख्त से सख्त कानून लाएं और तत्काल प्रभाव से ऐसे लोगों के ऊपर कार्रवाई करें।
देखिए, जिस प्रकार से मानवता का हनन होगा, विद्रोह पैदा होगा, जिससे मानवता का हनन होगा, विद्रोह पैदा होगा, तो इसके लिए तो उसके ऊपर कानून लाना ही पड़ेगा, उसको जेल भेजना ही पड़ेगा। आपस में विद्रोह कराना, आपस में फूट डालना, इस प्रकार का जो दुर्भावना फैलाना है समाज में, असामाजिकता फैलाना है, तो उसके ऊपर तो इसके इस निंदा कानून ला करके उसके ऊपर ठोस से ठोस कार्रवाई की।
एक आखिरी सवाल है, साधु संत होने के नाते आपका भी फर्ज बनता है ना, जिन पंक्तियों पे सवाल खड़े हो रहे हैं उन पर लोगों को जागरूक किया है।
नहीं, लोगों को जागरूक करने का हम लोग सतत प्रयत्न करते हैं, इसलिए Ramcharitmanas आज तक अमर है और जब तक धरती रहेगी तब तक अमर रहेगा। लोगों को, सामान्य लोगों को उसके सही अर्थ पता है, इसलिए वह झोपड़ी से लेकर महलों तक पढ़ी जाती है, जानी जाती है, समझी जाती है और प्राइमरी से लेकर के यूनिवर्सिटी तक पढ़ाई जाती है। ऐसे एक आध दो उल्लू जिनको दिन में दिखाई नहीं पड़ता है, उनके कहने से कोई प्रभाव नहीं पड़ता। जुगनू के टिमटिमाने से तारों जैसी या चंद्रमा जैसी रोशनी आ नहीं सकती है। ये लोग इस तरह का कृत्य कर रहे हैं, उसका फल स्वयं भी ये पाएंगे, क्योंकि ऐसा कहा गया, हरिहर निंदा सुनई जो काना होए पाप गौघात समाना। अगर भगवान की निंदा, ईश निंदा, धर्म की निंदा, वेद की निंदा सुनते हैं और करने वाले, ये दोनों लोगों को गौहत्या के बराबर का पाप लगता है। निश्चित रूप से ये गौहत्या जैसा अपराध और पाप कर रहे हैं।
तो ये ये हैं अयोध्या के संत। खास तौर पर बात होती है अगर Ramcharitmanas पर, तो कहीं ना कहीं वो अयोध्या में राम के चरित्र से यानी राम के जीवन काल से जुड़ी हुई है। तो अगर Ramcharitmanas पर सवाल उठेंगे तो जाहिर तौर पर अयोध्या के संत उसका विरोध ही करेंगे और वही विरोध के स्वर अयोध्या में दिखाई दे रहे हैं और ईश निंदा कानून के तहत कड़ी सजा देने की मांग भी उठ रही है। अब सवाल ये है कि बोलने की मर्यादा आखिर कहाँ तक है और इसकी परिधि क्या है, ये तय करना भी बहुत जरूरी है। बनबीर सिंह, अयोध्या, UP Tak.